गोपाल से बड़ी ख़बर आपको बता देते हैं जाए शिवराज काबिनेट के आज एहम बैटक होने जा रहे ही है कई ऐसे हैं प्रस्ताव है जिसकार मोहर लगी किसानों को बड़ी सौगात मिल सकती है शिवराज सरकार 11 लाग किसानों का ब्यास माक करने का काबिनेट में प्रस्ताव रखा जाएगा अब पात्र किसानों को भी इसका लाब मिलेगा और 2 लाग बकाया वाले किसानों को भी सीधे तोर पर पाइदा पहुँचिगा कैबिनेट की इस बाटक में मनजूरी मिल सकती है जाना मद्यबदेश गुपाल से इस वक्ती बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं जहां शिवराज कैबिनेट की आज एहम बाटक होने वाली है और कई एहम प्रस्तावों पर आज मनजूरी मिल सकती है इसके बादी शिवराज कैबिनेट की काफिए हैं बहता कुछ पर बताई जारी है 11,00,00 किसानों का ब्याज माफ करने का कैबिनेट में प्रस्ताफ जो रखा गया है अपातर किसानों को भी इसका लाब जो वो सीधी तौर पर मिले का वहीं दो लाग बकाया वाले किसानों को भी पाइदा पहुँचने की सम्भावना दिख्की हूई नज़ारी है तो कैमिनेट की बैठक में मनजूरी मिलने की इस्तिया फिलहाल दिख रही हिए पर आपातर जो ऐसे किसान है जोने लाब नहीं मिल रहा था बंचित थे वो और अब इन्हें पूरी तोर से लाफ मौचानी की कोशिश जो है विस क्याबिनेट बैठक में भी जा रही है काई ऐसे प्रस्ताव है निहां जिसमें मंजूरी मनने की संभावना जो अब तलहाल दिखती हुए थी नज़र आए इस बैठक को किसानों के हित में देखा जा सकता है चुकि ब्याज माफ को लेकर जी और अपातर किसान को लेकर भी इसमें प्रस्ताव रखी जाएंगे बैठक में किसानों के हित में ये बैठक हो सकती है 11,00,000 ऐसे किसान हैं जिनका ब्याज माफ करने का क्याबिनेट में प्रस्ता रखा गया है क्योंकि कर्ज किसानों का लगतार बढ़ रहा था किसान जो थे वो कर्ज में डूपे हुए थे तो उनको राहत पहुचाने के लिए तरह से उम्मीद की जा रही है नलवार का दिन होता है जब शिवराज कैबिनेट के आहम बैठक होती है और यही कई ऐसे मसले होते हैं जिस पर मुहर जो है वो लगने की संभावना देखे गया क्यारा लाग किसानों का ब्याज माफ करने के लिए कैबिनेट में बिस्तार रखा जाएगा पातर के सानों को भी इसका लाब मिलेगा है बैठक आज शिवराज कैबिनेट की मदेबदीश पोपाल में होने वाली है दो लाग वकाया वाले की सानों को भी इसका लाब मिलेगा काबनेट की बैठक आज हो सकती है और श्रीराज काबनेट की एहम बैठक की मानी जा रही है विलकुल तो एहम बैठक जो है वो मानी जा रही है झाल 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 झाल